kk Pathak साहब कुछ तो रहम कीजिए। नमस्कार, DBN news लाइव में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छुट्टी से लौटते ही एक्शन में एसीएस कहा, बात बात पर विद्यालय को बंद करने की परंपरा पर रोक लगाएं। kk Pathak छुट्टी पर गए तो अफवाह उड़ी कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया। छुट्टी से लौटे भी तो एक्शन भरे अंदाज में। आपको बता दें कि kk Pathak ने शीतलहर को देखते हुए स्कूलों को बंद करने के जिलाधिकारियों के आदेश को वापस लेने के लिए सभी प्रमंडलीय आयुक्तों को पत्र जारी किया है। बिहार में शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak ने शिक्षा की बिगड़ी दशा सुधारने के लिए कई कदम उठाए हैं, जिन्हें उनके सुधारों से पीड़ा हो रही है। जाहिरा तौर पर वे उनसे खफा होंगे, लेकिन ज़्यादातर लोग kk Pathak के पहल की तारीफ ही करते रहे हैं। उनकी सख्ती का आलम यह है कि शिक्षक समय पर स्कूल आने जाने लगे हैं। छात्रों की स्कूलों में उपस्थिति भी बढ़ी है। बच्चे स्कूल नियमित आएँ, इसके लिए एसीएस ने स्कूलों से गायब रहने वाले छात्रों के नाम काटने का सख्त आदेश दिया है। स्कूलों से अक्सर नदारद रहने वाले या समय का पालन न करने वाले शिक्षकों के वेतन काटने की शुरुआत भी हो गई है। बिहार के लिए ये सख्ती ज़रूरी थी। नीतीश कुमार भी kk Pathak के कामों से खुश हैं, पर kk Pathak एक जगह चूक गए। सख्ती करते करते उनका मानवीय चेहरा नदारद हो गया है। आपको बता दें कि ठंड के प्रकोप को देखते हुए बिहार में जिलाधिकारियों ने स्कूलों को बंद करने का फरमान जारी किया है। जिस वक्त जिलाधिकारियों ने यह फैसला लिया, उस वक्त kk Pathak अवकाश पर थे। शुक्रवार से उन्होंने अपने विभाग का विधिवत कार्यभार संभाला है। दफ्तर पहुंचते ही जिलाधिकारियों द्वारा धारा 144 का उपयोग करते हुए स्कूलों को बंद किए जाने की उन्हें जानकारी मिली। वे हत्थे से उखड़ गए। उन्होंने जिलाधिकारियों से स्कूल बंद करने के आदेश तुरंत वापस लेने को कहा है। सभी प्रमंडल के आयुक्तों को लिखे पत्र में उन्होंने कहा कि आपके क्षेत्राधिकार में जहां भी शीतलहर के कारण स्कूल बंद करने का आदेश जारी है, उसे तुरंत वापस लें। सरकारी स्कूलों का समय सुबह नौ से लेकर शाम पाँच बजे तक है। इस अवधि को बदलने का कोई भी आदेश निकालने से पहले शिक्षा विभाग की अनुमति आवश्यक है। बात बात पर विद्यालय को बंद करने की परंपरा पर रोक लगाएं। आपको बता दें, हालांकि kk Pathak का ये फरमान कहीं से भी गले नहीं उतरता। शिक्षकों के प्रति उनकी सख्ती से आम आदमी खुश है, लेकिन इस मुद्दे पर हालात और जनमानस का भी ख्याल रखना चाहिए। दस दिनों के अंदर बिहार के स्कूलों में बच्चों के ठंड से बीमार होने और मौत की खबरें आती रही हैं। एक शिक्षक की मौत की भी खबर है। आदेश जारी करने से पहले kk Pathak को जरा इन खबरों पर भी गौर कर लेना चाहिए था। वैसे सभी लोग जानते हैं कि शिक्षा जगत में नई क्रांति का नाम है kk Pathak.